नमस्कार, मैं पवन कुशवाहा आप तमाम दर्शकों का स्वागत करता हूं हमारे खास कार्यक्रम विशेष में। आज हम बात करेंगे क्रिकेट के शिखर पुरुष और क्रिकेट की दुनिया के भगवान कहे जाने वाले sachin_tendulkar की, जिनका जन्म महाराष्ट्र के मुंबई शहर में पिता रमेश तेंदुलकर और माता रजनी तेंदुलकर के घर 24 अप्रैल 1973 में हुआ। तो सचिन ने शारदाश्रम विद्या मंदिर में अपनी शिक्षा ग्रहण की। वहीं पर उन्होंने अपने कोच और गुरु रमाकांत आचरेकर के सानिध्य में क्रिकेट जीवन का आगाज किया।
बचपन से ही क्रिकेट खेलने का ऐसा जुनून कि स्कूली दिनों में ही अपने करीबी मित्र विनोद कांबली के साथ लंबी साझेदारी कर खेल प्रेमियों को चौंका दिया था। तो भारतीय टीम में महज सत्रह वर्ष की उम्र में हाथों में बल्ला थामे सचिन मैदान पर बल्लेबाजी करने आए तो छोटी उम्र के छोटे कद के इस खिलाड़ी को देखकर दुनिया आश्चर्यचकित हो गई और कहने लगी कि यह खिलाड़ी पाकिस्तानी तूफानी गेंदबाजों का सामना कर पाएगा या नहीं।
तो विरोधी टीम ने भी तंज कसना शुरू कर दिया था, मगर विरोधी टीम पाकिस्तान को कहाँ मालूम था कि छोटी उम्र में अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने का रिकॉर्ड बनाने वाला यह खिलाड़ी आने वाले वक्त का क्रिकेट की दुनिया का सर्वश्रेष्ठ महान खिलाड़ी बनकर उभरेगा। क्रिकेट के इस जादूगर का भारतीय क्रिकेट में तब पदार्पण हुआ जब कपिल देव, सुनील गावस्कर, रवि शास्त्री के खेल की लोगों में दीवानगी थी।
तो विश्व क्रिकेट में गैरी सोबर्स, विवियन रिचर्ड्स जैसे खिलाड़ियों का डंका बजता था। इन सब के बीच एक महान खिलाड़ी ने अपने कलात्मक खेल से पूरी दुनिया को अपने खेल का दीवाना बना दिया। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, भारत सहित दुनिया में सचिन क्रिकेट के पर्याय बन गए। दर्शक सचिन की कलात्मक बल्लेबाजी के दीवाने हो गए थे। दर्शक मैदान पर सचिन का खेल देखने जाया करते थे तो मैदान के बाहर सचिन खेल रहे हैं या आउट हो गए हैं, इस बात पर भारत की जीत और हार तय कर लेते थे।
रिकॉर्ड और सचिन का जैसे जन्म से ही रिश्ता रहा हो। स्कूली दिनों में बल्ला थामा तब से अंतर्राष्ट्रीय खेल से संन्यास लिया तब तक कई वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम किए। क्रिकेट के दोनों फॉर्मेट में सचिन ने कई वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाए। टेस्ट हो या वनडे हो, दोनों फॉर्मेट में सचिन अधिक रन बनाने वाले, सबसे अधिक शतक बनाने जैसे वर्ल्ड रिकॉर्ड भी सचिन के नाम है। शतकों के इस शहंशाह की तुलना हमेशा क्रिकेट के लीजेंड कहे जाने वाले डॉन ब्रैडमैन से होती रही है।
कलाई के इस मास्टर ने अपने ज़माने में गेंदबाजों का ऐसा मुकाबला किया कि सचिन को आउट करना उनके लिए मैच जीतने के बराबर था। क्रिकेट के इस मास्टर के सामने दुनिया के महान बॉलरों ने घुटने टेक दिए थे। फिर चाहे वसीम अकरम हो, एलन डोनाल्ड हो या फिर अपनी रिदममयी बॉलिंग से विख्यात ग्लेन मैकग्राथ हो या हवा के रफ्तार से बॉलिंग करने वाले शोएब अख्तर और ब्रेट ली हो।
सबने सचिन के नाम का लोहा माना और ऑस्ट्रेलिया के स्पिन के जादूगर कहे जाने वाले बॉलर शेन वार्न ने तो यहाँ तक कह दिया था कि sachin_tendulkar मेरे सपने में आकर भी सिक्स मार देते हैं।
भारत रत्न sachin_tendulkar ने अपने खेले गए जीवन काल में कई बार भारतीयों को गर्वित होने का अवसर दिया, तो देश विदेश तक भारत का मान सम्मान बढ़ाया, तो खेल प्रेमियों ने भी सचिन को बेहद प्यार दिया। सचिन ने आठ बार विश्व कप खिताब में अपने देश की ओर से खेलने का मौका पाया और 2011 के विश्व कप खिताब जीतने वाली टीम का हिस्सा रहे। क्रिकेट का यह मास्टर ब्लास्टर भारत का पहला ऐसा खिलाड़ी बना जो देश के सर्वोच्च पुरस्कार भारत रत्न से सम्मानित हुआ। तो अर्जुन पुरस्कार के साथ Padma Vibhushan, Wisden cricket of the year जैसे सम्मानों से भी सम्मानित हुआ।
भारत में क्रिकेट को धर्म की तरह माना जाता है तो sachin_tendulkar को इस धर्म के भगवान की तरह पूजा जाता है। सचिन ने क्रिकेट के खेल में अनगिनत विश्व रिकॉर्ड स्थापित कर इस खेल से संन्यास लेकर इस खेल को अलविदा कह दिया। संन्यास के वक्त ऑस्ट्रेलिया के महान बॉलर और दुनिया के सबसे पहले 700 विकेट लेने वाले स्पिनर बॉलिंग के जादूगर शेन वार्न ने कहा था कि सचिन जब मैदान पर बल्लेबाजी करने आते थे तो मैदान में बैठे दर्शकों की हलचल और सचिन के नाम की गूंजती आवाज़, हमें पता लग जाता था कि सचिन अब बैटिंग करने आ रहे हैं।
तो ऐसी थी क्रिकेट में लिटिल मास्टर sachin_tendulkar की दीवानगी, जो आज भी हमारे दिलों में बरकरार है। तो यह था हमारा खास कार्यक्रम विशेष, और मिलते हैं ऐसे ही किसी महान हस्ती के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार।